Hello students and welcome back to our YouTube channel. आज के क्लास में हम लोग कंटिन्यू करेंगे अपना topic HUMAN RESOURCE MANAGEMENT के अंदर। हम लोग पढ़ रहे थे रिक्रूटमेंट। रिक्रूटमेंट के अंदर हम लोग पिछले वीडियोस में देख चुके हैं, एक होता है इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट, जहाँ पे हम ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही जो एम्प्लॉयज़ है उसी से अपने जॉब पोजीशंस को फिल करते हैं। और दूसरा होता है एक्सटर्नल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट, जहाँ पे हम लोग आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन एम्प्लॉयज़ को लाकर वेकेंट जॉब पोजीशंस को फिल करते हैं। ठीक है, उसके बाद हम लोग पढ़ रहे थे यहाँ पे different methods of recruitment external sources के अंदर, जिसमें हम चार मेथड पढ़ चुके थे already: direct recruitment, casual callers, advertising and employment exchange. ठीक है, जो भी बच्चे लोग पुराना वीडियोस नहीं देखे हैं, चैनल के प्लेलिस्ट ऑप्शन में जाके HUMAN RESOURCE MANAGEMENT के प्लेलिस्ट में जाके तुम इससे पहले वीडियोस जो भी है वो देख सकते हो। बाकी और कोई भी सब्जेक्ट अगर तुम देखना चाहते हो, कोई भी सेमेस्टर का, कोई भी यूनिवर्सिटी का वीडियोस देखना चाहते हो, हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में सारा वीडियोस मिल जाएगा। तुम चैनल के प्लेलिस्ट को विजिट करो और वहाँ पे तुमको सारे वीडियोस देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं आज का। आज का टॉपिक है point number five, that is placement agencies and management consultants. ठीक है, देखना, manage placement agencies provide nation wide service, पूरे देश भर में सर्विस है, of matching demand and supply of workforce. This agency invites biodata and record from various job seekers. बहुत सारे जो लोग काम खोज रहे हैं उनसे बहुत सारा उनसे इंफॉर्मेशन मंगवाता है, उनका बायोडाटा मंगवाता है। जॉब सीकर मतलब जो काम खोज रहे हैं। And send them to suitable clients. और जो कंपनीज होती है जिनको रिक्वायरमेंट है उनको ये बायोडाटा वो भेज देता है। ठीक है, दिस एजेंसी चार्जेस फी, थोड़ा बहुत पैसा ये लोग चार्ज करेंगे, ऑब्वियसली फ्री में तो बेटा कोई काम करेगा नहीं ना। तो this agency charge fees for providing such services. These are a kind of employment exchange run by private enterprises. यहाँ पे गवर्नमेंट नहीं है, ये चीज कौन कर रहा है, प्राइवेट लोग इसको चला रहे हैं। ठीक है, जैसे ऑनलाइन बहुत सारा तुम देखे हुए होगे, नौकरी डॉट कॉम, मॉन्स्टर डॉट कॉम, है ना, तो ये सब भी एक प्रकार का प्लेसमेंट एजेंसीज ही है। उससे पहले हम एक पढ़े थे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज, वो भी यही था, बस उसको कौन चलाता था, गवर्नमेंट चलाता था, यहाँ पे वो प्राइवेट लोग चला रहे हैं। ठीक है, next point number six, campus recruitment. Campus recruitment में क्या होता है, जो कंपनीज हैं कैंपस आएंगी, कैंपस मतलब जो एजुकेशन जहाँ पे हम ले रहे हैं एमबीए या इंजीनियरिंग में तो छोड़ो जॉब नहीं मिल रहा, है ना, B.COM, B B A, C A का भी इवेंट है ना, एम बी ए, ये सब में क्या होगा, हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं और हमारी पढ़ाई के फाइनल ईयर में कैंपस आता है जहाँ पे जॉब इंटरव्यूज लेके हमको काम पर रखा जाता है। तो फ्रेशर्स लोगों को कैंपस रिक्रूटमेंट से हम लोग रिक्रूट करते हैं, जिनका जस्ट पढ़ाई ख़त्म हुआ है या जस्ट पढ़ाई ख़त्म होने वाला है, उनको हम रिक्रूट कर लेते हैं। कहाँ से? एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस जाकर, है ना, कॉलेजेस जाकर। Sometime the senior managers of the organization visit various professional colleges, technical institutes to get the fresh graduates. यहाँ पे कौन मिलेंगे? फ्रेश ग्रेजुएट्स मिलेंगे, जो अभी अभी पढ़ाई खत्म किए हैं, और the people with the latest technological know how, latest technology का जानकारी भी इनको होगा, है ना, क्योंकि अभी अभी पढ़ाई खत्म हुआ इनका। This type of recruitment is more common for engineers. Engineer लिख दिया है बेटा मन रखने के लिए, जॉब तो नहीं मिल रहा उनको, है ना। Computer programmers, M B As etcetera. This organization prefer fresh graduates because they can be molded according to the requirement of the organization. हमेशा हम फ्रेश ग्रेजुएट्स खोजते हैं बहुत बार, क्योंकि फ्रेश ग्रेजुएट्स में क्या होता है, हम उसको अपने हिसाब से बदल सकते हैं, है ना। तो जब जैसे तुम जानते हो कि जैसे वो मिट्टी होता है, मिट्टी का जो घड़ा बनता है, है ना, जब वो कच्चा होगा तो हम अपने स्टाइल से उसको मोल्ड कर सकते हैं, हम जैसा चाहें उसका डिजाइनिंग कर सकते हैं। लेकिन एक बार वो पक गया, मतलब सूख गया, तो अब उसका डिजाइन चेंज नहीं हो सकता। वैसे ही जो फ्रेश ग्रेजुएट्स है, जो अभी अभी पढ़ाई खत्म किया है, वो अभी कच्चा है बेटा, उसका ना हम मोल्ड कर सकते हैं उसको अपने हिसाब से, अपने हिसाब से हम उसको बदल सकते हैं। लेकिन वंस वो थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाएगा, थोड़ा पुराना हो जाएगा, उसके बाद उसको बदलना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होगा, है ना। Next, recommendation from present employees. जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉइज ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, उनको कई बार बोला जाता है कि तुम अपने जान पहचान के फ्रेंड्स रिलेटिव्स को लेकर आओ और रिकमेंड करो, है ना, और उनको बदले में थोड़ा बहुत कुछ कमीशन भी कई बार दिया जाता है। Many firms encourage their employees to recommend the names of their relatives, friends and others, known people to fill the vacant job positions. The organization prefer recommendation by trusting the goodwill of the present employee. Present employee का कितना goodwill है उसके हिसाब से उसका recommendation पे हम ध्यान देते हैं।
And the organization can catch hold the existing employees if there is any problem with the new employees recommended by him. इसमें फ़ायदा क्या है? अगर जो नया एम्प्लॉय हम काम पर रखें, अगर उसमें कोई दिक्कत आता है, कोई प्रॉब्लम होता है, तो हम ये एग्जिस्टिंग वाले को पकड़ सकते हैं, बोल सकते हैं तू ही तो रिकमेंड किया था, तो तू बता, तू संभाल इसको, ये ऐसा क्यों बोल रहा है, तो हम एग्जिस्टिंग वाले को कम से कम क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। Next, labour contractors. Labour contractors होते हैं जो गांव में बेसिकली जो कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं जिनका बहुत टच होता है वहां के लोकल वर्कर्स लोगों के साथ। हमको कोई भी काम करवाना है तो हम अपने कॉन्ट्रैक्टर को बोल सकते हैं और कॉन्ट्रैक्टर फिर कॉन्टैक्ट कर लेगा लेबर लोग के साथ और उनको ले आएगा। बेसिकली ज़्यादातर कंस्ट्रक्शन साइट्स पे यूज होता है। कॉन्ट्रैक्टर्स लोग क्या करते हैं, हम कॉन्ट्रैक्टर को बोल दिए, वो अपने हिसाब से लेबर ले आता है फिर, है ना। Jobbers and contractors are the people who keep in touch with the labor in the villages and rural areas. And whenever there is a vacancy or requirement for labor in factory or in the construction site, they bring the labor from the villages and supply to businessmen. The jobbers and the contractors charge commission. इसके बदले वो लोग थोड़ा बहुत कुछ कमीशन चार्ज करते हैं for the same. This is suitable for laborers and unskilled worker, है ना। तो ये लेबर लोग या अनस्किल्ड वर्कर लोगों के लिए ठीक है ये टाइप का रिक्रूटमेंट, ठीक है। Next, advertising on television. Television में प्रचार करना, टेलीविजन में एडवर्टाइजमेंट निकालना। और लास्ट है वेब पब्लिशिंग, मतलब इंटरनेट में एडवर्टाइजमेंट्स निकालना, ठीक है। देखना, A new trend of external recruitment is telecast on various channels regarding the vacant job positions. They telecast the requirement of job along with the qualification necessary to apply. ठीक है, तो क्या कितना वैकेंसी है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, हम सब कुछ डिटेल में बता देते हैं कहाँ पर, टेलीविजन एडवर्टाइजमेंट्स में। और वही चीज़ अगर हम इंटरनेट में वेबसाइट्स में कर रहे हैं तो उसको बोलेंगे वेब पब्लिशिंग। वेब मतलब इंटरनेट यहाँ पे, ठीक है। In internet there are certain website specifically designed provide information regarding the job seekers and the companies which have vacant job positions. These websites can be visited by job seekers as well as by companies. The common websites are naukri.com, monster.com, etc. Clear है ये? तो this is all about internal and external sources of recruitment, ठीक है। उसके बाद एक डिफरेंस बिटवीन है, बहुत ही बढ़िया, इंटरनल और एक्सटर्नल के बीच में क्या डिफरेंस है यहाँ पे डिटेल में दिया हुआ है, ठीक है। फटाफट से पांच पॉइंट से हम रीड करेंगे इसको बेटा, तुम चाहो तो एक स्क्रीनशॉट भी कर सकते हो इसका, ठीक है।
देखो, तुम चाहो तो स्क्रीनशॉट कर लो, पाँच का पाँच पॉइंट तुम्हारे स्क्रीन में दिख रहा होगा, है ना, एक स्क्रीनशॉट करके रख सकते हो। This is the difference between internal source of recruitment and external source of recruitment. ठीक है, पहला मीनिंग फटाफट से रीड करेंगे, सब कुछ हमारा पढ़ा हुआ है, जल्दी जल्दी रीड करके खत्म करेंगे। ठीक है, पहला meaning, internal recruitment means making use of the existing staff to fill up the vacant job positions in the organisation. जब हम एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय को यूज कर रहे हैं उसको बोलते हैं इंटरनल सोर्स। और वहीं अगर हम लोग नए लोगों को ला रहे हैं बाहर से, आउटसाइड से, तो उसको बोलते हैं हम लोग एक्सटर्नल सोर्सेस। ठीक है, नेक्स्ट टाइम, इंटरनल में कम समय लगेगा और एक्सटर्नल में ज्यादा समय लगेगा। Time, it is less time consuming, कम समय लगता है इंटरनल सोर्सेस में, और एक्सटर्नल में it is more time consuming, ज्यादा समय लगेगा एक्सटर्नल्स में। ठीक है, इकोनॉमी, सस्ता, इंटरनल ज्यादा इकोनॉमिकल होगा, ज्यादा सस्ता होगा, क्योंकि हमको खर्चा नहीं करना पड़ेगा एडवर्टाइजमेंट में, सिलेक्शन में, ट्रेनिंग में, ये सब खर्चा बचेगा हमारा। ठीक है, economy, it is more economical as it does not involve any cost of searching external sources. और यहाँ पे कॉस्टली होगा बहुत, क्योंकि बहुत सारा खर्चा करना पड़ेगा हमको एम्प्लॉयज़ को काम पर रखने के लिए, है ना, जैसे कि एडवर्टाइजमेंट करना, ट्रेनिंग करना, सिलेक्शन करना, है ना। क्वालिटी, इंटरनल में लेकिन डिमेरिट है, लिमिटेड चॉइस होता है। Internal we have a limited choice, तो अच्छा क्वालिटी नहीं मिलता, लिमिटेड चॉइस होता है। लेकिन बाहर आउटसाइड से organisation we have a wider choice, हमारे पास अच्छा क्वालिटी के एम्प्लॉयज मिलेंगे हमको, क्योंकि हमारे पास एक वाइडर ऑप्शंस होता है। ठीक है, and last one, morale of the employees. Internal में एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज ज्यादा खुश होते हैं क्योंकि उनको पता है कि अगर वो अच्छे से काम करेंगे तो उनको आगे चल के प्रमोशन मिलेगा। तो this method boost up the moral of the employees. ज्यादा खुश होते हैं एम्प्लॉय अगर इंटरनल सोर्स होगा तो, क्योंकि उनको पता है कि आगे चल के उनको प्रमोशन मिल सकता है। और एक्सटर्नल से उन लोग उतना ज़्यादा खुश नहीं होते क्योंकि कोई नया व्यक्ति आके उनका पोजीशन ले लेगा, है ना। This method brings down the moral of the employees. Employees का मोरल को डाउन करता है। कौन सा method? External sources of recruitment. ठीक है, तो this is all about what is recruitment, what is internal source of recruitment, what is external sources of recruitment. ये हमारा तीसरा वीडियो था, दो और वीडियो हम पब्लिश किए थे recruitment को लेकर। ओवरऑल 20-20 मिनट्स का तीन वीडियो हो गया, एक घंटा में पूरा का पूरा recruitment टॉपिक तुम्हारा कंप्लीट हो जाएगा। चैनल के प्लेलिस्ट में जाके सीरियली तीन वीडियो देख लेना, टोटल एक घंटा लगेगा, recruitment टॉपिक 100% क्लियर हो जाएगा। ठीक है, बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर से करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Instagram ID, WhatsApp groups, Telegram channels का लिंक है, उसको ज्वाइन करो, वहाँ पे तुमको टाइमली अपडेट्स मिलता रहेगा। अभी के लिए इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.